उस्तो आज की कहानी है कुछ रिष्टे बहुत मीछे होते हैं सिर बाते कर भी होती हैं बहु कहा मठ गई अंदर से आवाज आई जिन्ता हूं माजी तो फिर मेरी चाय क्यों अभी तक नहीं आई कब से पूजा करके बैठी हूं ला रही हूं माजी बहु चाय के साथ भजिया भी ले आई सास ने कहा तेल का खिला कर मारोगी क्या बहु ने कहा ठीक है माजी ले जाती हूं सास ने कहा रहने देव बना दिया है तो खा लेती हूं सास ने भजिया उठाई और कहा कितनी गंदी भजिया बनाई है तुमने बहु माजी मुझे कपड़े दोने है मैं जाती हूँ बहु दरवाजे के पास चिपकर खड़ी हो जाती है सास भजिया पर तूट पड़ी और पूरी भजिया खत्म कर दी बहु मुत्कुराई और काम पर लग गई दोपर के खाने का वक्त हुआ सास से पिर आवाज लगाई मुझ खाने को मिलेगा बहु ने आवाज नहीं दी सास फिर चिलाई भूखे मारोगी क्या बहु हाई सामने किच्री रख दी सास गुस्से से ये क्या है मुझे इसे नहीं खाना इसे ले जाओ बहु ने कहा आपको डॉक्तर ने दिन में खिच्री काने को कहा है खाना तो परेगा ही सास मुँ बनाते हुए हाँ तु मेरी मा बन जा बहु फिर मुस्कुराई और चले गई आज इनके घर पूजा थी बहु सुबह चार बजे उठ गई पहले स्नान किया फिर फूल लाई माला बनाई रसोई साप की पकमान और भोग बनाया सुबह के दस बज गए अफसास भी उठ चुकी थी बहु अब पंडी जी के साथ भगवान के वस्त तयार कर रही थी आज ओफिस की चुटी भी थी उनके पती भी घर पर थे पूजा शुरू हुई सास चिलाती बहु ये नहीं है वो नहीं है बहु दोरी-दोरी आती और सब करती अब दोपर के तीन बज गए थे आर्ती की तैयारी चल रही थी पंडी जी ने सबको आर्ती के लिए बुलाया और सब की हाथों में थाली दी जैसे ही बहु ने थाली पकरी थाली हाथों से गिर परी सायक भोग बनाते हुए बहु के हाथों में तेल लगा था जिसे वो पोचना भूल गई थी सारे लोग तरह तरह के बाते करने लगे कैसी बहु है कुछ नहीं आता एक काम भी ठीक्स नहीं कर सकती ना जाने कैसी वह उठा लाए एक आर्थी की थाली भी समाल नहीं सकी उसके पती भी गुसा हो गए पर फिर पानी लाती करीब सत्तर असी लोग हो गए थे इधर दो नौकर और बहु अकेली फिर भी वहाँ सारा काम बहुत ही अच्छे तरीके से करती अब उसकी सास और कुछ आस पर उसके लोग खाने पर बैठे बहु ने खाना परुसना सुरू किया सबको खाना दे दिया गया जैसे ही पहला निवाला सास ने खाया तुमने नमक ठीक नहीं डाला क्या एक काम ठीक से नहीं करती पता नहीं मेरे बात कैसे ये गर समालेगी आस पर उस वालों को तो जानते ही हो न सहब वो बस बहाना डूनते हैं नुक्स निकालने का फिर वो सब सुरू हो गए ऐसा खान हो चुका था अब बहु बरतन साप करके नौकरों के साथ लग गई रात में जागरन का कारकिरम रखा गया था बहु ने भी एक दो गीट गाने के लिए स्टेस पर चरी साल जोर से चिलाई मेरी नाक मत कटवा देना गाना नहीं आता तो मत गा वापस आजा बहु मुस्कराई और गाने लगी शब ने उसके गाने की तारिप की परशास मुँ फुलाते हुए बोली इससे अच्छा तो मैं गाती थी जवानी में तुझे तो कुछ भी नहीं आता बहु मुस्कुराई और चली गई अब रात का खाना खिलाया जा रहा था उसके पती के ओपिस के दोस्त स चलाती यहां दाल नहीं है फिर चलाता कोल रिंस नहीं है पापर ले आओ इधर उधर आकरी में उसके पती की शराप गिर पड़ी उसके एक दोस्त पर और बोतल चुट गई पती गुस्से में दोजहा पर अपनी पत्नी को लगाते हुए कहता है जाहिल कहीं की देखकर नही बुलाया होता हम कहीं और पाटी कर लेते कैसी अनपर गवार बेबी ला रखी है तुने उसे तो मेहमानों की जट और काम करना तक नहीं आता तुमने तो हमारी बेज़ती कर दी अब आस पर उसकी औरोतों को और बहाना मिल गया था वो कहने लगी देखो क्या कर दिया तुम जाकर उसे थपन मारा और कहा अरे नलायक तुमने मेरी बहु को मारा तेरी हिमत कैसे हुई तेरी टांग तोर दूँगी उसके बेटे के दोस्त कुछ कहने ही वाले थे कि उसकी माने घुरते हुए कहा चुप बिलकुल चुप यहां दारू पीने आयो जबकि पता है आज भी कहा तो अरे पापी तुने उस लरकी को बस इसलिए मारा कि तेरी शराब की बोतल तुट गई पापी वो बच्ची सुबद चार बचे से उठी है घर का सारा काम कर रही है ना सुबद से ना स्ता किया ना दिन का खाना काया फिर भी हसते हुए सबकी बाते शुनते हुए ताना सुनते हुए घर के काम में लगी रही ऐसे यार दोस्तों को वो अच्छी नहीं लगी जूते से मारूंगी तेरे दोस्तों को जो कभी उन्होंने ऐसा कहा उसके यार दोस चुपके से किसत लिये अफशास बहु के कमरे में गई और बहु का हाथ पकर कर बाहर लाई सब लिखके सामने कहने लगे किस方 लेगपएवान करन है एल का है दूसरी बहु ले आऊं। याद है न चुटकी की रादी अपनी बहु की कर्तूत। साथ से गुस्से से परोस की महला को कहा। अभी पिछले हपते ही तुम्हें पिया बीबी बुके चोर गुमने चले गए थे मेरी इसी बहु ने साथ दिन तक तुमारे घर पर खाना पानी यहाद तक की तुमारे पैरदवाने जाती थी और तुम इसे जाहिल बोलती हो। सास ने एक प्लेट उठाई और बोजन परोसा और बहु के कमरे में खुद ले गई। सास को बोजन लाते देखा तो बहु ने कहा अरे माजी आप क्या कर रही हो। मैं खुद ले लेती। सास ने प्यार से ताना मारते हुए कहा डर मत इसमें जहर नहीं है। मार नहीं पर मुझे अभी भी तू ही मेरे घर की बहु चाहिए बहु ने अपनी सास को रोते हुए गले से लगा लिया सास भी रो दी पहली बार और कहा चल खाना खाले फिर उसके आशू पोस्ते हुए बोली अरे तू मेरी बहु नहीं मेरी बेटी है कुछ रिष्टे बहुत मीठे होते हैं बस बाते कर भी होती है बहु को प्यार देखो वो तुमारे परिवार के लिए अपने घर का आंगन चोड़ कर आती है अगर आपको मेरा यह चोटा सा प्रियास अच्छा लगा हो तो आप मेरी चैनल को लाइक से और सब्सक्राइब जरूर करें